Hello friends, welcome to my channel EasyRasoiCreation. आज हम बनाएंगे Bread Pizza, जिसे बनाना काफ़ी आसान है और ये बच्चों बड़ों सभी को बहुत पसंद आते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आज की रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबाकर ऑल पर टच कर दीजिए, जिससे मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए Bread Pizza बनाना शुरू करते हैं। मैं यहाँ चार ब्रेड की स्लाइसेस ली हूँ। ये वाइट ब्रेड हैं, आप चाहें तो इसके जगह ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब मैं एक शिमला मिर्च को बारीक काट कर ली हूँ, एक प्याज को बारीक काट ली हूँ और एक टमाटर को बारीक काट ली हूँ। ध्यान रखिए सभी इंग्रेडिएंट को हमें बारीक चॉप करना है और हमें टमाटर के अंदर के जूस का इस्तेमाल नहीं करना है। अब मैं यहाँ पर हाफ कप चीज़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। मैं अमूल चीज़ ली हूँ, आप चाहे तो यहाँ पर मोजरेला चीज़ भी ले सकते हैं। चीज़ को मैं ग्रेटर से कद्दूकस कर ली हूँ। अब हम दो बड़े चम्मच टोमेटो केचप लेंगे और एक बड़े चम्मच शेजवान चटनी लेंगे। ये आपको सुपर स्टोर में आराम से मिल जाएगा। काला नमक लेंगे हम एक तिहाई छोटा चम्मच, आप चाहें तो इसके जगह वाइट नमक भी ले सकते हैं। काली मिर्च का पाउडर एक चौथाई छोटा चम्मच, एक तिहाई छोटा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स लेंगे यानी कुटी हुई लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच ऑर्गेनो यूज करेंगे। ये आपको सुपर स्टोर में आराम से मिल जाएगा। अब हम लेंगे चाट मसाला पाउडर, ये ऑप्शनल है, आप यूज कर भी सकते हैं और नहीं भी। और थोड़ा सा बटर लेंगे। अब हम एक मिक्सिंग बाउल में टमाटर डालेंगे, प्याज डालेंगे और शिमला मिर्च डालेंगे। अब हम डालेंगे चिल्ली फ्लेक्स। चिल्ली फ्लेक्स आप लोग अपने अनुसार कम या ज़्यादा ले सकते हैं। अब काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और अब ऑर्गेनो डालते हैं। अब ब्लैक साल्ट यानी काला नमक, ध्यान रखिए नमक चीज़ में भी रहता है तो अपने हिसाब से डालें। अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर स्वीट कॉर्न या पनीर भी ले सकते हैं। अगर कोई बच्चा सब्जी नहीं खाता है तो ये अच्छा तरीका है बच्चों को सब्जी खिलाने का। अब हम शेजवान चटनी और टोमेटो केचप को आपस में मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास शेजवान चटनी नहीं है तो आप सिर्फ टोमेटो केचप से इसे बना सकते हैं या फिर आप यहाँ पर पिज़्ज़ा सॉस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये हमारा इंस्टेंट सॉस बनकर तैयार हो गया है। अब हम इस चारों ब्रेड के ऊपर सॉस लगाएंगे। सॉस से ब्रेड को अच्छे से कवर कर दें। पतला लेयर ही लगाना है, मोटा लेयर ना लगाएं। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे चैनल पर आपको ऐसे ही इजी टेस्टी और लेटेस्ट रेसिपी मिलती है। तो आप देख सकते हैं मैं चारों ब्रेड में सॉस लगा दी हूँ। अब जो हमने मिक्सचर तैयार किया था उसे हम इसके ऊपर डालेंगे। अच्छे से पूरे ब्रेड में फैला दें।
आप चाहें तो इसमें ऑलिव भी डाल सकते हैं। आप अपने मनपसंद के अनुसार टॉपिंग चेंज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं मैं सभी ब्रेड के ऊपर मिक्सचर डाल दी हूँ। अब हम इसके ऊपर चीज़ डालेंगे। चीज़ आप लोग अपने अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। पूरे ब्रेड में अच्छे से फैला देंगे। आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मैं यहाँ चारों ब्रेड के ऊपर चीज़ डाल दी हूँ। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा ऑर्गेनो स्प्रिंकल करेंगे। अब थोड़ा थोड़ा चिल्ली फ्लेक्स स्प्रिंकल करेंगे। अब हम इसके ऊपर चाट मसाला पाउडर स्प्रिंकल करेंगे। इससे थोड़ा चटपटा सा फ्लेवर आता है, बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। हम गैस पर एक तवा चढ़ाए हैं, इसके ऊपर हम बटर लगाएंगे। गैस का फ्लेम लो रखना है। अब हम इसमें अपने ब्रेड पिज़्ज़ा के स्लाइसेस रखेंगे। तो मेरे तवा में एक बार में तीन ब्रेड आए हैं, आपके तवा में जितना ब्रेड आया आप उतना रख लीजिए। अब हम इसे ढक देंगे और लो फ्लेम पर दो से तीन मिनट पकने देंगे, या फिर चीज़ जब तक मेल्ट नहीं हो जाते तब तक पकने दें। ध्यान रखें आपको लो फ्लेम पर ही पकाना है, गैस का फ्लेम मीडियम या हाई नहीं करें। तो आप देख सकते हैं चीज़ हमारे अच्छे से मेल्ट हो गए हैं। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो मैं इसे प्लेट में निकाल ली हूँ। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, पर मैं इसे कट कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं ये कितना यमी, टेस्टी और डिलीशियस लग रहा है और कितना अच्छा बेक हुआ है। आप इसे गर्मा गर्म इंजॉय करें, गर्मा गर्म ये ज़्यादा टेस्टी लगता है। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करें और इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें। और अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.